कि अच्छे होंगे आज मैं आपको बहुत ही ब्यूटिफुल लोकीशन पर ले जाने वाली हूँ जहां का हर व्यू अल्टीमेट है और बहुत ही फेमस डेस्टिनेशन है जिसका नाम है शिमला और इस वक्त हम खड़े हैं कश्मीरी गेट की बस स्टैंड पर जहां से हमारी ज बस का टाइमिंग है शाम के नो बजे और अभी हम साड़े आठ बजे बस स्टैंड पर खड़े हैं और वाल्वो बस में जैसे ही एंटर होंगी मैं आपको बस का तूर भी दूंगी और साथ में बस का टैरिविया आपके साथ शेयर करूंगी और शिमला के जितने भी व्लॉ मिस न करें और पूरे व्लॉक्स देखें जितने भी आएंगे क्योंकि बहुत थी इंटरस्टिंग व्लॉक्स हैं विद ब्यूटिफुल नेचर के साथ तो बने रही व्लॉग में लास्त तक आशा करती हूं कि आपको सारे व्लॉक्स पसांद आएंगे आई होप यू लाइ है जिसमें हमारी जर्नी होने वाली है और अम में बस के अंदर एंटर करने जा रही हूं और यह बस का इंसाइड व्यू है देखिए काफी सुन्दर बस है और इस बस में जो सीड्स है वो भी काफी कमफर्ट है और साथ में लाइग स्पेस भी दिया हूँ है जैसे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली आप अराम से लेट कर अपनी जर्नी को इंजोई कर सकते हैं इस बस के लिए हमने ऑनलाइन बुकिंग नहीं करवाया था और हमने यहां पर आकर ही टिकेट लिया है ऑफ लाइन जो कि आप भी ले सकते हैं किसी भी टाइम आकर और इस बस में एक कॉंप्लिमेंटरी पानी का बॉटल मिलता है जो फ्री ओफ कॉस्ट होता है आई थिंक फेर में इंक्लूड होता है बट आइम नोट शॉर कर सकता है और यह अमर्जेंसी गेट है जहां पर हमें सीट मिली है तो देखिए यहां से हम कर्टन हटाकर बाहर का व्यू भी देख सकते हैं और लास्ट में बैठने के लिए लास्ट में बैठने की वज़े से काफी कमफर्ट भी फील हो रहा है हमें ताकि हम सबसे पीछे बैठकर पूरी बस का आगे का व्यू ले सकेंगे और यह फेर है बस का टू पैक्स का उनिसो पैनतालीस रुपे डैली टू शिमला जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ यह टिकिट है वॉल्वो बस का तो आप इसमें देख सकते हैं पूरी इंफॉर्मिशन दी हुई है यह हमारी बस का फस्स लेवर है जहां हमारी बस ने आदे घंटे का इस्टे किया था ताकि पैक्स की अगर कोई रिक्वार्मेंट है अगर वो अपने लिए कुछ खाना पीना चाहते हैं या खाने पीने का कोई समान लेना चाहते हैं या वाशन वगरा जाना चाहते हैं तो फुल्फिल कर सकें, it's a wonderful रेस्ट्रोब it's a washroom ज्रुट्ट्ट्स देश्ट्स झाल midnight view from Chandigarh कुए लाँ आए झाल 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 एइ कि अगरे जाए कि अगरें उाज़ा हुआ हुआ हाई